चलिए अब बात करते हैं विंडोज़ के अंतर्गत Using Internet, Internet को कैसे यूज़ करते हैं। तो Internet है क्या? Internet एक प्रकार का कंप्यूटर नेटवर्क है जो कि वर्ल्ड वाइड लेवल पे होता है, यानी कि एक प्रकार से हम बोल सकते हैं उसको वैन, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क प्रकार का है, जिसमें ये जो होता है पूरी दुनिया में हम किसी भी व्यक्ति से आसानी से कनेक्ट हो सकते हैं। तो Internet यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर स्तर का नेटवर्क होता है। तो इसके अंतर्गत Internet कैसे यूज़ करना है, इस चीज़ें हमको देखना है। विंडोज़ के अंतर्गत सबसे पहले Internet कनेक्ट होना चाहिए। देखिए यहाँ पे रियलमी मतलब जो मेरा वाईफाई हॉटस्पॉट है वो कनेक्ट है यहाँ पे। यदि आपके पास में जैसे केबल है, केबल से कनेक्ट रहता है, या फिर कंप्यूटर है, कंप्यूटर में मॉडेम से कनेक्ट रहता है, तो Internet कनेक्ट है। Internet कनेक्ट है। उसके बाद आपके पास में सबसे पहले होना चाहिए ब्राउज़र, यानी कि ब्राउज़र क्या है? ब्राउज़र एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो हम देखते हैं ब्राउज़र के बारे में। तो देखिए अगर हम ब्राउज़र देखते हैं यहाँ पे नॉर्मली अगर Computer Browser करते हैं ना, है ना, यहाँ पे हम Computer Browser करते हैं, ठीक, यहाँ पे हम कंप्यूटर ऐसे एंटर करते हैं तो हमारे पास में देखिए ब्राउज़र का मतलब होता है, ब्राउज़र का मतलब होता है एक ऐसा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो कि Internet में सर्फिंग करने का काम करता है। तो जिसके अंतर्गत आप देखिए गूगल क्रोम देख सकते हैं, Firefox, Opera, Microsoft Edge, Internet Explorer, Safari, Vivaldi, Brave, Maxthon, ये बहुत सारे जो है ब्राउज़र आपको देखने को मिलते हैं कंप्यूटर के अंतर्गत। तो ब्राउज़र आप बेसिक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसके अंतर्गत जो है कोई भी इंफॉर्मेशन को यहाँ पे सर्च करते हो, तो ब्राउज़र आप समझ गए। इसके अलावा आप जब जैसे ब्राउज़र की बात करें, ब्राउज़र के बाद आप देखें तो ऐसे एंटर करते हो तो देखिए यहाँ पे आप जब लिखते हो तो आपको क्या लिखना होता है, यहाँ आपको देखिए जब आप लिखते हो ये जो यहाँ पे सर्च करने के लिए, तो एक होता है यहाँ पे जो सर्च बार होता है और एक सर्च बार ये होता है। इस सर्च बार को यहाँ पे ऊपर वाले को URL बोला जाता है, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जहाँ पे ये सारी चीज़ें हम जो है कोई भी चीज़ हमको ढूंढना है तो वहाँ पे हमको लिखना होता है। तो सबसे पहले वहाँ क्या दिख रहा है, देखिए लॉक का निशान यानी कि एसएसएल सर्टिफिकेट यहाँ पे है नहीं, यानी कि सिक्योर साइट है। एचटीटीपीएस मतलब hyper text transfer protocol secure, फिर डबल स्लैश लगा के WWW लिखा है यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब जो आपको देखने को मिलता है, यानी कि एक प्रकार का बड़ा स्तर का डाटाबेस है जो जिसके अंतर्गत जो है दुनिया की जितनी भी चीज़ें हम सर्च कर रहे हैं वो सारी चीज़ यहाँ पे रखी हुई है। और इसको बनाने का श्रेय किसको जाता है, टिम बर्नर ली को जाता है। अच्छा, कब बनाया गया था ये आपको बताना है गूगल पर सर्च करके कमेंट बॉक्स में, ठीक है। फिर ये डोमेन नेम है, ठीक है। डोमेन नेम क्या होता है, इस पर्टिकुलर मतलब जैसे कोई पर्टिकुलर कंपनी जिसके नाम से उसको सर्च किया जाएगा उसका नाम होता है गूगल, गूगल द्वारा इसको सर्च किया जाएगा तो गूगल और डॉट कॉम मतलब उसका टाइप होता है, टाइप डोमेन, ठीक है। तो ये कंप्लीट मिलकर क्या बनता है, URL बनता है। तो यहाँ पे हम देखें तो you URL अगर देखें तो URL मैं बताता हूँ और आपको, जैसे URL आपने सर्च किए तो URL का मतलब होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जिसके अंतर्गत जो होता है जैसे आप नॉर्मली देखिए फर्स्ट टाइम पब्लिश उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। डोमेन जो है इसके अंतर्गत एक वर्ल्ड वाइड वेब देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसको क्लिक करें तो देखिए Wikipedia के अंतर्गत जानकारी खुल रही है, आप इसके बारे में जान भी सकते हैं। URL देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में पब्लिश हुआ था, ठीक है। लेटेस्ट वर्जन इसका क्या देखने को मिल रहा है, 2021 में देखने को मिल रहा है, ठीक। इसके अलावा देखिए यहाँ पे ऑथर जो है टिम बर्नर ली देखने को मिलता है। इसी प्रकार हम WWW भी देख सकते हैं, जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू टाइप करें आपने तो यहाँ पे इसके बारे में भी देख सकते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब इसके बारे में, ठीक है। इसके बाद जब हम पूरा कंप्लीट देखें देखे देख लेते हैं तो देखिए यहाँ ब्राउज़र के बारे में भी समझ गए, डब्लू डब्लू क्या होता है वो भी समझ गए, URL भी क्या होता है वो समझ गए। अब जैसे हम ब्राउज़र तो पढ़ लिए, ब्राउज़र जैसे ओपन करते हैं तो हमको इन्फॉर्मेशन सर्च करना होता है। इन्फॉर्मेशन सर्च करने के लिए कोई प्लेटफॉर्म की ज़रूरत पड़ती है, उस प्लेटफॉर्म को ही हम सर्च इंजन बोलते हैं। तो यहाँ पर हमको प्लेटफॉर्म देखने को मिलता है बाय डिफ़ॉल्ट, जिसका नाम है गूगल। तो गूगल में हम कोई भी चीज़ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। ये सर्च बार होता है और ये URL होता है। तो URL में सर्च करो या कहीं भी, तो आपको सर्च इंजन की आवश्यकता पड़ेगी। तो सर्च इंजन में बताता हूँ आपको बहुत सारे देखने को मिलते हैं। देखिए Search Engines, जैसे Search Engines मैंने बताया तो यहाँ देखिए आपको सर्च इंजन में बहुत सारे सर्च इंजन देखने को मिलेंगे, जैसे याहू है, ठीक है, इंडेक्स है। इसके अलावा Wikipedia भी अपने आप में एक सर्च इंजन है। तो Wikipedia की अगर बात करें, जैसे देखिए ये Wikipedia, तो Wikipedia भी क्या है, एक सर्च इंजन है। तो Wikipedia में देखिए ये वाला ऑप्शन नहीं, ये देखिए Wikipedia डॉट ओ आर जी आपको क्लिक करना है। तो देखिए सर्च इंजन, इतनी लैंग्वेज में आप सर्च कर सकते हैं यहाँ से। जैसे मान लीजिए मैं सर्च करता हूँ न्यूज़पेपर, ये देखिए न्यूज़पेपर या जो द हिंदू न्यूज़पेपर हम पढ़ते हैं, जैसे यूपीएससी एस्पिरेंट जो होते हैं द हिंदू न्यूज़पेपर, ठीक है। इस प्रकार ऐसे हमने एंटर करे तो Wikipedia के अंतर्गत जानकारी खुल रही है। देखिए the Hindu is an English language Indian daily newspaper है, ठीक, हिंदू ग्रुप के द्वारा संचालित किया जाता है। हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। पहले जो साप्ताहिक हुआ करता था, ये सारी चीज़ हमको जानकारी मिल रही है। देखिए हिंदू पेपर, इसके अलावा कोई और न्यूज़पेपर भी आप सर्च कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ हमने देखें सर्च इंजन मतलब जो सर्च इंजन मतलब जिसके द्वारा जानकारी सर्च की जाती है, और यहाँ हम Wikipedia का यूज़ करें हैं तो Wikipedia से भी हमने सर्च करके देख लिए। उसके बाद न्यूज़पेपर को रीड कैसे करते हैं, ठीक है, तो रीडिंग न्यूज़पेपर ऐसे हमने यहाँ टाइप करें रीडिंग न्यूज़पेपर। अब रीडिंग न्यूज़पेपर की अगर बात करें तो Wikipedia के अंतर्गत हम सर्च कर रहे हैं। यहाँ देखिए न्यूज़पेपर को रीड कैसे करना है, तो हम गूगल पे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए जैसे हमने जागरण न्यूज़पेपर करें, ये देखिए जागरण न्यूज़पेपर को रीड करना है तो देखिए ई पेपर आ रहा है। ई पेपर को हम ऐसे क्लिक करेंगे और यहाँ से, अच्छा यहाँ पेपर को रीड करने के लिए आपको सब्सक्राइब करना होता है। सब्सक्राइब करना मतलब जैसे आप चाहते हो ना कि डेली आप जो है उसको फ्री में पढ़ पाए, तो ऐसा नहीं होगा, फ्री में नहीं पढ़ा है, ठीक है। इसके लिए देखिए साइन इन मांग रहा है, यहाँ पे हम साइन इन कर लेते हैं, लोग यहाँ पे लॉगिन विथ गूगल, ठीक है, ये गूगल के थ्रू हम लॉगिन कर लेते हैं।
और यहाँ आप देखेंगे इसको हम जो है बेसिक रूप से ट्रायल टाइप जो है इसको रीड कर सकते हैं। और यदि आप डेली पढ़ना चाहते हो तो आप क्या करोगे, यहाँ आप जो है इसको सब्सक्राइब करोगे, ठीक है। साइन इन तो हमने कर ली यहाँ पे, ठीक है। देखिए यहाँ पे बोल रहा है सब्सक्राइब, आप सब्सक्राइब करोगे तो मैं जो द हिंदू है उसकी बात करता हूँ, ठीक है। चलिए द हिंदू हम खोलते हैं। यहाँ पे यहाँ पे हम लिखते हैं द हिंदू ये पेपर, या फिर मेरे पास टैब में यहाँ पे लिखा हुआ है तो यहाँ पे पहले लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करेंगे तो गूगल के थ्रू हम लॉगिन कर लेते हैं। और जब लॉगिन कर लेते हैं तो हमारे सामने देख देखिए एक पेज खुलेगा जिसमें पेपर को कैसे पढ़ना है सारी चीज़ यहाँ पे दिख रही है। अब इसका जो लाइसेंस एक्सपायर हो चुका है तो यहाँ देखिए हम सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब सब्सक्राइब के लिए अलग अलग आप देखिए यहाँ पे अमाउंट दिया हुआ है, जैसे वन नाइन मतलब उन्नीस सौ निन्यानवे, बारह सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे, दो सौ उनचास, इस प्रकार आप जो है इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसको आप सब्सक्राइब करोगे तो सब्सक्राइब करने के दौरान देखिए यहाँ पे प्रोमो कॉल प्रोमो कोड आएगा, तो प्रोमो कोड जैसे कि हमारे पास में है तो वो अमाउंट और माइनस कर देगा, नहीं है तो आप यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से। तो इससे आप जो है जैसे आप पेमेंट करोगे तो पेमेंट करने के बाद जो है आपका न्यूज़पेपर आप डेली पढ़ सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार आप देखिए यहाँ से हम जो है पढ़ने के बाद यहाँ लॉग आउट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई हमारी रीडिंग न्यूज़पेपर की। गूगल मैप्स की बात करते हैं तो गूगल मैप जैसे हम देखिए यहाँ पे गूगल मैप आप ऊपर टाइप कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप जाएंगे गूगल मैप, यहाँ पे आप गूगल मैप्स टाइप करोगे, गूगल मैप्स टाइप करोगे, देखिए गूगल मैप्स मोबाइल में आप अच्छी तरह उपयोग करते होंगे, तो यहाँ कंप्यूटर में बताता हूँ। तो देखिए सर्च बार है, जैसे मान लीजिए यहाँ हम छिंदवाड़ा टाइप करते हैं, ठीक है, एंटर करें छिंदवाड़ा, तो छिंदवाड़ा देखिए छिंदवाड़ा सिटी, ये मेन पिक्चर भी दिखा दी है, छिंदवाड़ा दिखा है। अब छिंदवाड़ा से हमको कहीं का रास्ता पता करना है कि कहाँ से कहाँ तक जाना है, तो देखिए ये नीचे दिया है डायरेक्शन, ठीक है। डायरेक्शन ऐसे क्लिक करेंगे और हम इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे हम छिंदवाड़ा से कहाँ जाना चाहते हैं, भोपाल, तो भोपाल मध्य प्रदेश इस प्रकार सर्च करें और देखिए ये जो है कंप्लीट रूप से पूरा डायरेक्शन दिखा दिया, ठीक है, इस प्रकार। अब यहाँ देखिए, चलिए यहाँ से हम कर लेते हैं इंदौर कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए छिंदवाड़ा ये है और इंदौर ये है। अब यहाँ पे देखिए ड्राइविंग डायरेक्शन ऐसे ऑन कर देते इसको। अच्छा कितने किलोमीटर है, देखिए 411 किलोमीटर है। कितनी देर में पहुँचेंगे दिख रहा है 9 घंटे 18 मिनट में। इसके बदले में हम चाहें तो यहाँ पे भोपाल भी कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है पूरा रूट। अब यहाँ देखिए आपको कुछ ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ देखिए ड्राइविंग, कार से जाना है, ट्रेन से जाना है, पैदल तो आप जा नहीं सकते, साइकिलिंग करते जाना, प्लेन से जाना। तो सब में यहाँ पे डिसाइड है कि कितने में मतलब कौन से साधन से क्या देर लगेगी। और कोविड नाइन्टीन का कुछ रिस्ट्रिक्शन दिख रहा है तो आप ये ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई गूगल मैप की। और बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे होटल सर्च कर सकते हैं, गैस, रेस्ट शॉप और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। आप ओके गूगल बोलते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपको सर्च करते दिख जाती है उसमें मोबाइल में। फिर गूगल ऐप्स की अगर बात करें तो गूगल ऐप्स तो आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं कहाँ, मोबाइल में। जैसे गूगल ऐप करते हैं, ठीक है, गूगल ऐप्स करते देखिए गूगल प्ले स्टोर खुल जाएगा। गूगल प्ले स्टोर खुल जाएगा तो आप देखिए यहीं से बहुत सारे ऐप जो है अपनी लॉगिन आईडी, जैसे आपने मोबाइल में लॉगिन करे हो वही यहाँ पे है, तो आप यहीं से इंस्टॉल कर सकते हो, बस नेट कनेक्ट होना चाहिए, तो इसके थ्रू भी आप जो है इंस्टॉल कर सकते थे। तो हो गई गूगल ऐप्स की बात। इसके बाद कुछ और चीज़ें हैं जैसे कि ऑनलाइन टिकट बुकिंग, मतलब जैसे आप रेलवे की टिकट बुकिंग करना चाहते हैं तो आप देखिए I R C T C, I R C T C जो है टिकट बुकिंग ऐसे लिखोगे और एंटर करोगे। एंटर जैसे करोगे तो आप यहाँ से देखिए I R C T C next generation e ticket booking. अब सबसे पहला काम है कि आपको लॉगिन करना है, मतलब आपकी एक आईडी बनी होनी चाहिए I R C T C में और उसको लॉगिन किया होना चाहिए। लॉगिन होने के बाद आप सर्च करोगे, जैसे छिंदवाड़ा से आप चाहते हो भोपाल, और यहाँ क्लास में आप चाहते हो जैसे कि ए सी कर दे कर देते हैं, ठीक है, जनरल वाली, और सर्च करते हो तो सर्च करने के दौरान जो है यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। देखिए कब आप डेट आपने सेलेक्ट नहीं किए, फिर से वापस चलते हैं, डेट देखिए, डेट में कर देता हूँ अगली कोई जैसे उन्नीस की, और यहाँ सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद देखिए यहाँ हम छिंदवाड़ा जंक्शन और ये कर देते हैं, और ये हमने उन्नीस का करे हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए जैसे इनमें से कोई स्लीपर लेना है, स्लीपर में कौन सी बीस की लेना है, और बुक कर देते हैं। बुक करेंगे, बुक करने के बाद देखिए ये जो है, ये देखिए यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद जब लॉगिन हो जाओगे तो पे करने का मेथड आएगा। पे मतलब यूपीआई, नेट बैंकिंग, कुछ से भी आप पे करके यहाँ से टिकट को बुक कर सकते हो, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखिए अवेलेबल है, नहीं है, यहाँ सारी चीज़ आपको दिख जाती है। जैसे आप दूसरी क्लास बदलना चाहते हैं, देखिए यहीं से क्लास भी बदल सकते हैं। अपने मोबाइल में I R C T C का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उससे भी आप आसानी से टिकट बुक कर पाएंगे। उसके बाद आप पैन कार्ड की बात करें, पैन कार्ड तो हालांकि जो जिसके पास जैसे कोई पैन कार्ड का काम करता है उसके पास आप बनवाओगे, या फिर आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। पैन कार्ड अप्लाई करके इस प्रकार करोगे और देखिए on online PAN card application पर उसको पोस्ट करना होता है फॉर्म भरने के बाद, तो ज़्यादा अच्छा रहता है कि हम बनवा लें, या फिर नहीं बनवाना तो अप्लाई करने के बाद रजिस्टर्ड यूज़र यहाँ पर लॉगिन कर ले और अप्लाई करने के लिए पूरा फॉर्म फिल करना है और सबमिट करना है। उसके बाद इसका प्रिंट निकाल के आपको जमा करना होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, आधार कार्ड की बात करें तो आधार कार्ड आप कैसे करोगे, तो आपको लिखना है ई आधार, ठीक है, ई आधार लिखना है, ऐसे ई आधार कार्ड डाउनलोड इस प्रकार लिखोगे तो देखिए ऐसे get get Aadhaar unique identification authority of India. तो जैसे ही आप गेट करोगे तो आप देखिए यहाँ जाओगे और यहाँ से डाउनलोड करके लिख सकते हैं, या फिर यहीं से देखिए गेट आधार में जाओगे तो यहीं से देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, यहीं से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर इस ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से डाउनलोड आधार कार्ड, जैसे आप ओके करोगे इसको तो एक नई साइट खुल के आएगी my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in. अब इसमें फिंगरप्रिंट लॉगिन आ गया है, पर आप नीचे जाओगे और डाउनलोड आधार कार्ड इस पर क्लिक करोगे। आपको तीन तरीके से डाउनलोड करना होता है।
आधार कार्ड का नंबर डाल दीजिए, कैप्चा डाल दीजिए, जो मोबाइल नंबर रजिस्टर उसमें ओटीपी आएगा, ओटीपी जैसे डालोगे डाउनलोड कर लोगे। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपका नाम, नाम के शुरू के चार कैरेक्टर कैपिटल लेटर में डालना है पासवर्ड के रूप में, और आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर डालना है। जैसे आ, किसी का नाम है आ, अनिल, तो ए एन I L, ये चार कैरेक्टर आपको डालना है, और उन्नीस सौ नब्बे तो उन्नीस सौ नब्बे डालना है कैपिटल में, ठीक है। कैपिटल में नंबर तो नॉर्मल डालना है, पर कैपिटल में कैरेक्टर, और ओके करोगे तो आपका खुल जाएगा। यहीं पे आपको एनरोलमेंट नंबर के थ्रू, एनरोलमेंट आईडी के थ्रू या फिर वर्चुअल आईडी के थ्रू, इस प्रकार आप जो है डालकर जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई आधार कार्ड की। इसके बाद है इलेक्ट्रिसिटी बिल। तो इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कैसे करना है, तो आप मोबाइल से डायरेक्टली कर लेते हैं, परंतु मैं आपको इसमें बताता हूँ। एम पी करके लिखना है, M P, M P E Z लिखना है और M P E Z billing लिखना है। जैसे आप लिखोगे शुरू में आएगा pay your L T H T bill. जैसे आप क्लिक करोगे तो आप देखिए यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको देखिए पे your L T bill करना है, तो आपको यहाँ पे view and pay L T bill करना है, ठीक है। और आपको I V R S number डालना है, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल I D डालना है, आपको गेटवे सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को टिक करना है। और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका बिजली बिल यहाँ दिख जाएगा। आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, जो बिजली बिल है ये देखिए ये डाउनलोड हो चुका है, और यहीं से आप पे भी कर सकते हैं। एडवांस में यहाँ ऑलरेडी ये पे है इसलिए एडवांस पे कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ होती है बिजली बिल पे करने के, इलेक्ट्रिसिटी पे करने के, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी बिल, गैस की बुकिंग कर सकते हो। तो गैस की बुकिंग कैसे करना है, आपको नॉर्मल लिखना अपने जो भी मतलब जिस भी कंपनी का उपभोक्ता हो। जैसे आप देखिए एच पी गैस बुकिंग, ठीक है, ऐसे लिखोगे तो यहाँ देखिए place your order my H P gas. ज़्यादा अच्छा रहता है कि आप इसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए मोबाइल में और उसको रजिस्टर्ड कर लीजिए। रजिस्टर्ड करने के बाद आप देखिए यहीं से जैसे एसएमएस के थ्रू या फिर जो मोबाइल ऐप के थ्रू आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, उसमें सारी चीज़ें आपको दिख जाएगी, ठीक है। या फिर फ़ोन पे, गूगल पे, उसकी सहायता से भी आप जो है उसमें पे कर सकते हो और बुकिंग कर सकते हो, ठीक। इसके बाद कोई ई बुक डाउनलोड करना है कंप्यूटर में तो आप देखिए नॉर्मली ई बुक लिखना है। जैसे देखिए आप चाहते हो किसकी, विंडोज़ की, विंडोज़ PDF, या फिर आप जैसे मान लीजिए fundamental, fundamental of computer PDF download, इस प्रकार आप अपने क्वेश्चन को लिख सकते हैं। और लिखने के बाद देखिए जैसे PDF आया तो ऐसे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब आप पता होना चाहिए आपको कि जो आ, मतलब डाउनलोड करने का है, जैसे PDF देखिए इस प्रकार आप डाउनलोड कर सकते हैं ई बुक, ठीक। अच्छा, ई बुक बनाने के लिए जैसे आप मान लीजिए कोई ट्यूटोरियल खोले आपने, चलिए फंडामेंटल का ही ट्यूटोरियल खोल लेता हूँ मैं। फंडामेंटल ट्यूटोरियल कंप्लीट रूप से इस प्रकार खोले हमने और यहाँ से हम क्लिक कर लेते हैं ट्यूटोरियल पॉइंट में। अब जैसे यहाँ हम रैम के बारे में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, रैम के बारे में पढ़े, ये देखिए अब इसको हमको PDF बनाना है ये रैम वाले को, तो कंट्रोल पी करें और कंट्रोल पी करने के बाद देखिए यहाँ से आप जो है इसमें देखिए प्रिंटर से डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं या फिर सेव एज PDF कर सकते हैं।
सेव एज PDF करोगे तो यहाँ से आपका जो PDF है वो बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप सेव कर सकते हैं, लोकेशन देकर इस प्रकार सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए हमारे पास में जो ऑप्शंस थे Internet से यूजिंग संबंधित, इसके बाद जो ब्राउज़र के कुछ ऑप्शन है मैं बता देता हूँ आपको। देखिए यहाँ जो होता है ये तो टैब होती है, इनको टैब को हम हटा भी सकते हैं इस प्रकार देखिए, और न्यू टैब यहाँ से ला भी सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो होता है ये बैक बटन होती है, फॉरवर्ड बटन, मतलब बैक एक स्टेप पीछे जाने के लिए, एक स्टेप आगे जाने के लिए, ठीक है। इसके बाद जो होती है रिफ्रेश बटन, होम बटन होती है, ये URL बॉक्स होता है। इस यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, बुकमार्क सेट कर सकते हैं, एक्सटेंशंस होते हैं, लॉगिन, और यहाँ से बहुत सारी सेटिंग होती है, जैसे न्यू टैब यहाँ से बना सकते हैं, न्यू विंडो ला सकते हैं न्यू टैब के साथ में, इनकॉग्निटिव यानी सीक्रेट विंडो खोल सकते हैं, हिस्ट्री देख सकते हैं यहाँ से जितनी भी चीज़ें हमने सर्च किए, डाउनलोड चीज़ें देख सकते हैं, बुकमार्क सेट कर सकते हैं कि हम बार बार यूज़ करना चाहते हैं उनको हम सेट कर सकते हैं, zoom in zoom out print कर सकते हैं, फाइंड मोर और टूल्स ऑप्शन में देखिए बहुत सारी चीज़ें दी है, एक्सटेंशन वगैरह एडिट कर सकते हैं, कट कॉपी पेस्ट सेटिंग, ये सारी चीज़ यहाँ देखने को मिलती है। ये जो बुकमार्क्स हैं इनको हम शो कर लिए यहाँ दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ देखिए जब गूगल में चलते हैं जीमेल दिख रहा है, इमेज दिख रही है, ठीक है। इसके अलावा देखिए गूगल के कुछ एप्लीकेशन दिख रहा है, जो चीज़ हमने लॉगिन की है, जो आईडी वो यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। और यहाँ सारी चीज़ें हम उपयोग कर सकते हैं, जैसे गूगल सर्च है, मैप है, यूट्यूब है, जीमेल है, ड्राइव है, इन सभी चीज़ों को हम उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमने विंडोज़ के बारे में विंडोज़ जो चीज़ें हैं वो सभी चीज़ें यहाँ पे देख ली हैं, और Internet भी चलाकर देख ली हैं विंडोज़ के अंतर्गत, एप्लीकेशन जो एसेसरीज़ है उसके अंतर्गत सारी चीज़ें हमने देख ली हैं। अब इसमें भी अगर इसमें समझ में आ गया तो अच्छी बात है, अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये कंप्लीट हमारा हो गया है विंडोज़ के अंतर्गत बेसिक जो ऑपरेशंस था, ठीक है।